दो दिसंबर को दोस्तों सीएससी ने आज़ादी की पचहत्तरवीं अमृत महोत्सव मनाई, जिसमें दोस्तों सीएससी वीएलई के लिए कुछ विशेष सर्विस लॉन्च की गई है। इसके साथ ही दोस्तों और सर्विसों के साथ एमओयू हो चुका है, वो भी हम जानेंगे। इसके बाद ये भी जानेंगे दोस्तों, आज़ादी के पचहत्तरवीं अमृत महोत्सव के मौके पे टॉप टेन वीएलई को सम्मानित भी किया गया। सीएससी के अलग अलग राज्यों में स्टेट टीम के द्वारा ये कौन से सीएससी वीएलई थे जिन्हें सम्मानित किया गया, इन सारी बातों को दोस्तों हम इस वीडियो के माध्यम से कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल New Update online को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा कि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे हम जानेंगे क्या हुआ इस आज़ादी के पचहत्तरवीं अमृत महोत्सव के मौके पे और कौन कौन सी सर्विस सीएससी के अंदर लॉन्च हुई है। साथ ही दोस्तों आने वाले समय में जो भी एमओयू हुआ है उसके माध्यम से सीएससी वीएलई क्या परिवर्तन देख पाएंगे अपने आसपास, सारी बातों को दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम कवर कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों हम सीएससी की ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे आ चुके हैं, जहां पे आप देख पा रहे होंगे कि आज़ादी की अमृत महोत्सव मनाई जा रही थी कल। इसके साथ ही दोस्तों राज्य भर से जो टॉप टेन सीएससी वीएलई थे उन्हें बुलाया गया था। अलग अलग विभागों से ऐसे सीएससी वीएलई आए थे जो टॉप टेन में रैंक कर रहे हों, जैसे कि फ्रेंड आधार यूसीएल से रिलेटेड, बैंकिंग से रिलेटेड, इंश्योरेंस से रिलेटेड और इसके साथ ही Digigaon से जो सीएससी वीएलई थे टॉप टेन में जो भी स्टेट लेवल पे थे उन्हें बुलाया गया था सम्मानित करने के लिए। अब हम आगे जानेंगे दोस्तों इस महोत्सव में क्या-क्या नई चीज़ें निकल कर आई हैं और आने वाले समय में किस प्रकार से हम अपने आसपास इस परिवर्तन को देख पाएंगे और साथ ही महसूस भी कर पाएंगे। जैसा कि दोस्तों डिजिटल इंडिया की ट्वीट को इसे देख पा रहे होंगे जिसे सीएससी झारखंड ने रिट्वीट किया है। इसके माध्यम से अब होगा क्या दोस्तों, सीएससी एसपीबी टीम जो है वो Railtel के साथ एमओयू कर चुकी है। आने वाले समय में क्या होगा कि आपके आसपास ग्राम पंचायत में Railtel जो होगी वो टावर या फिर वाईफाई आप लगवा पाएंगे अपने आसपास। Railtel दोस्तों काफ़ी अच्छी सर्विस देती है। जैसा कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि वाईफाई चौपाल तो हमारे ग्राम पंचायत में आ चुकी है, लेकिन दोस्तों ज़मीनी स्तर पे इसे देखा जाए तो वो प्रसिद्धि नहीं प्राप्त हो पाई है जो इसे मिलना चाहिए। सही से दोस्तों आपके सीएससी वीएलई ही वाईफाई चौपाल का यूज नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वायर कट या फिर जो भी प्रॉब्लम रहा हो ये बस सी वीएलई तक ही सीमित रह गया है। आने वाले समय में दोस्तों Railtel के माध्यम से आप अच्छी Broadband कनेक्शन या फिर वाईफाई की सुविधा प्राप्त कर पाएंगे अपने ग्राम पंचायत में ही। सीएससी दोस्तों आज़ादी का अमृत महोत्सव सभी राज्यों में मनाया गया और आपने देखा होगा कि स्टेट लेवल पे जो टॉपर थे उन्हें लैपटॉप दिया गया है। बाकी दोस्तों जो डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो टॉपर थे उन्हें अवार्ड देकर सम्मानित किया गया सभी राज्यों के स्टेट टीम के माध्यम से।
कल के डेट में दोस्तों एक चीज़ और लॉन्च हुई है हमारे सीएससी के अंदर, वो रहा दोस्तों ये CSC Pay. जैसा कि दोस्तों आपने नाम सुना होगा गूगल पे, फ़ोन पे, इसी प्रकार की सर्विस सीएससी भी लेकर आई है, जिसका नाम CSC Pay रखा गया है। आने वाले समय में आप देखेंगे सभी सीएससी वीएलई के सेंटर में ये CSC Pay की बारकोड लगाना होगा और जो भी सर्विसेज आप सीएससी सेंटर के माध्यम से प्रोवाइड करते हैं आम सिटीजन को, उसकी जो पेमेंट आप लेंगे दोस्तों वो डिजिटल तरीके से आप CSC Pay के माध्यम से प्राप्त कर पाएंगे। तो ये रहा दोस्तों CSC Pay की यूपीआई कोड, जो कुछ इस प्रकार की आपको आने वाले समय में प्राप्त होगी। जैसा कि दोस्तों इस सीएससी वॉलेट को इस न्यूज़ के माध्यम से भी अच्छे से समझ सकते हैं। सीएससी का मोबाइल वॉलेट आज होगा लॉन्च। इलेक्ट्रॉनिक व IT मंत्रालय के अधीन काम करने वाला कॉमन सर्विस सेंटर सीएससी अपना मोबाइल वॉलेट लॉन्च करने जा रहा है। गुरुवार को इसकी शुरुआत की जाएगी। इस वॉलेट को CSC Pay का नाम दिया गया है। सीएससी एसपीबी के एमडी दिनेश कुमार त्यागी ने बताया कि फिलहाल CSC Pay दो लाख से अधिक केंद्रों पर काम करेगा। अभी यह क्यूआर कोड के रूप में होगा, जो सीएससी द्वारा दी जा रही सेवाओं के शुल्क का भुगतान करने की सुविधा देगा। इससे ग्रामीणों को नगद भुगतान नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने बताया कि जल्द ही CSC Pay app Google Play Store से डाउनलोड किया जा सकेगा फ्रेंड। इसके बाद इस ऐप के जरिए सीएससी की किसी भी सेवा के बदले डिजिटल भुगतान किया जाएगा। एमएसएमई खुदरा कारोबारियों को भी CSC Pay से। इसके आगे दिनेश त्यागी ने बताया कि गुरुवार को Railtel के साथ मिलकर गांवों में Broadband सेवा पहुंचाने का काम भी शुरू किया जाएगा। उन्होंने बताया कि Railtel के पास 6000 स्थानों पर इंटरनेट से जुड़े पॉइंट ऑफ प्रेजेंस हैं, जिसकी मदद से सीएससी पॉप के आसपास के गांवों में Broadband इंटरनेट सेवा पहुंचाने का काम करेगा। सीएससी का यह काम भारत नेट के तहत गांवों को Broadband से कनेक्ट करने की जारी स्कीम से अलग होगा। त्यागी ने बताया कि Railtel को फ़ायदा यह होगा कि वे गांवों में इंटरनेट की बिक्री कर सकेंगे। उन्होंने बताया कि गुरुवार से सभी सीएससी पर Iffco के साथ मिलकर नैनो यूरिया भी बिक्री की शुरुआत की जाएगी फ्रेंड। जैसा कि दोस्तों कुछ अच्छी स्कीम आ रही है, जैसे कि Railtel हो गया या फिर CSC Pay हो गया, आने वाले समय में इसके परिणामों को आप महसूस कर पाएंगे। Railtel बहुत ही अच्छी Broadband कनेक्शन सेवा दे रही है। जैसा कि दोस्तों आपने रेलवे प्लेटफॉर्म में देखा होगा, जो भी वाईफाई लगी हुई रहती है वो सारे सेवाएं Railtel वहाँ पे प्रोवाइड करती है फ्रेंड। आशा करता हूँ दोस्तों ये छोटी सी अपडेट आपको अच्छी लगी होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.